यहां पर आप मेरे वाराँ जान सकते हैं और आप प्रसकते हैं और यह पर सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको आप जरूर जोन कर लिए यहां पर सभी नोटिफिकेशन वीडियो लिंक नोट्स वाटेबर जो मैं प्रॉबाड कराता हूं को इस टेलेग्राम चैनल के अंदर में सेर्ब कर देता हूं आप इस बार को इसके कर लिजे और आप इसको टेलेग्राम चैनल को जोन कर सकते हैं थर्टीन का सी बी और एनिवड़ी और इता फंक्शन अब कमिटी काउंसल इन कमिटी ओनिजिशन का क्या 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 वर्क होता है कमिटी को एक अट्टा करना लोगों को जोड़ना कॉड़नेट करना इसके रिगार्डिंग डेटा कलेक्ट करना जिस के लिए काम क्या जा रहा है जिस पर्पस के लिए कमिटी को बनाया गया है प्रमोटिंग पब्लिक अंडेस्टाइडिंग की पर्पस क्या है बेसिकली कमिटी का उसको बनाने का उसके बारे में लोगों को बताना कि यह सभी के सभी बर्क होते हैं कमिटी काउंसल में तो सी आपका करेक्ट हो जाएगा यह आइडिंटी नीड वन सेकेंड कौन सा कॉश्चन आ रहे हैं प्रोटिंग पॉब्लिक अनस्टाइडिंग एंड कोडिनिशन ओफ एक्टिविटी एबीडी विल भी राइट आंसर एंड फंड्रेजिंग किसका काम होता है एनीबडी के बारे में मतलब होता कमटि ट्रस्ट जैसे के माली जी कोई Hahaha उसके अंद्र हन्डीजियो और एंडशन. जी होती करना क्या है कर्णा क क्विभर्वी से धंटे से करना और किसी से को इसने के लिए उसका प्रफ़ मुझे क करें घ्म करना है तो यह बंड लूट वम करें खाक करना अव्किन करता है तो कमिटीटीचेस्ट की फंड रेजिंग करता है ये आपकान जैसे कोई कमीटीचेस्टीय कोई है कोई सब्सक्रीन ही होता है कमिटीटी त्रस्ट जो की फंड फजादा फोकॉस करता है क्वेशन नमबर फॉर्टीन आरेंज दा फॉलिविंग स्टैप सब्सक्राइब को बताना है कौन सा आप्षिन हैं आपकर करेक्ट होगा सबसे पहले क्या आता है कि जो नीड से है जो प्रॉब्लम है जो चिलिंज उसको हम आइड़िफाई करते हैं उसके बारे में जो है यㅇड़ से प्रॉट से कैसे उसको रिजूल्ब करना है नीड है तो कैसे फुलफील करेंगे चेलेंज है तो कैसे उसको सॉल्ब करेंगे राइट छुब्स करना आपकी पहले रिक्ट्ले बारे में रिकार्य था करते हैं उसको इbraikda करते हैं शो है उसको फूरा करने के जो भी resources होते हैं उसको कैसी need को फूरा गया जाएगा फिर उसके regarding plan of action पर काम करते हैं जी नहीं आए sir मेरा answer जा नहीं रहा है कैसे हो सकता है तो आपका D और C ऐसे आ जाएगा तो A B D और C पहला वाला correct हो जाएगा okay? Tольно से नमर पर आगा आपका resources को explore करना उसके उसके रिगार्डिंग जो मैं प्लान तयार करते हैं कैसे उसका एज्ड करना है कैसे को फुल फिल करना है कैसे औंब्लम को सल्फ करना distra पहला answer correct होगा कि मानी lessonse sir मेरा answer कि मैं भी फ़ाल सकता है है जटिए कर लिजीग आप यापर किसी आप है फूर्टीन में प्रफस्ट्फुली इस्टेबलिस्ट रिलेसेंशिफ आर दे की तुदी सलुशन और प्रब्लम। इसी प्रब्लम के सलुशन को निकाननी के लिए जो है एक अच्छा योग अद्दे स्पून जिस्था जरूरी होता है जिए दा की महत्फूर होता है और दूसरा दिया है रिजन इस्टेब्स्ट्स्मेंट और रिलेसेंशिफ इस इसेंशिल पार्ट आफ रैपोर्ट विल्लिंग लीडिंग तुछी सलुशन अफ दा प्रॉब्लम। यहां पर विजिकली फोकस किया गया रिलेसेंशिफ पर और प्रॉब्लम सलुशन पर दो टर्मिया पर है तो यह तो समझ में आहीं किया होगा कि आपास में यह जुड़े हुए हैं दोनों के दोनों हाँ सभी का अंसर करेक्ट है दोनों सही है और रिजदा राइट एक कि यहां पर बात कर रहे हैं एक रैपोर्ट बिल्डिंग की बात कि जा रही है कि अगर किसी प्रॉब्लम को सलुशन निकालना है तो उसके पहले जो है इसेंसिल जो पार्ट होता है रिस्ता बनाने का वो रिपोर्ट बिल्डिंग होती है लोगों से जानते हैं उनको समझते हैं इंट्रक्ट करते हैं इस दूसरे को समझें कि तभी जो है एक बहतर रिष्टा बन सकता है एक प्रोफेशनल रिश्टा बनेगा उसकी बाद हम समस्यां को समझ पाएंगे उसका स्लूशन निकाल है यहां पर बात किया रही है प्रोफेशन अब दे प्रॉड्लम उसके लिए क्या चाहिए एक बहतर रिष्टा रिष्टा कैसे बनेगा प्रोफेशन विल्डिंग आपका पहला करेक्ट हो जाएगा पढ़ना हो रहा है आंसर देने में आंसर सब लोग अपने आप अपने आंसर दीजिए को किसी का आंसर देखे का नहीं आपको सबके आंसर आजाएंगे तभी मैं बाद में एक्स्पेंग करूंगा तभी नेक्स्ट कुस्टन पर जाओंगा ओके जैसरी नाड़ सबके आंसर आजाएंगे तभी आके बढ़ेंगे तो यह वाला क्वेश्टन के लिए है किसके द्वारा बेस्गली कंसेप्ट दिये गए कि का नहीं डशा कि भी आएज दूएंगे जैसरी का जी आएजब के लिए यह यह इनली के लिर यह दोरेवारों श्रीश्टन करूंगे ड़नाव सेस्टन करूंगे तो今 सब्सक्राइब का मतलब क्या होता है एन जैसल साथ का मतलब क्या होता है एनिबडी बिलकुल इसका मतलब होता है कम्रिटी और जैसे साथ का मतलब होता है सोसाइटी कलियर है जैसे कम्रिटी छोटा होता है जैसे रूलर एरिया है वहाँ पर सेंटिमेंट्स होते लोगों को में अच्छी बांडिंग होती है और अगर बात करें सोसाइटी सोसाइटी बड़ी होती है जैसे कि माली यह कोई सिटी है सहर है कोई सिटी है जहाँ पर जो इस ते इतने क्लोज नहीं होते है आपस में और इसमें नहीं है तो यहां पर ऐस है तो यहां पर दोनों में ऐस है ऐसे आद कर लीज़ेगा और दिया गया बिशिस ओफ दुर्खायम थ्योरी ऑफ दैमिएंस इस बिवेंस के जो धिय दी दिय गही थी दुर्खायम के द्वारा थे ओ अट द्वारा धिय यह उसके तक धानेस क्या है अरिचुलिजम कनफर्मिटी अनमी और रितेटिजम नहीं रोंट अनसर होगा इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है तो इसमें डिसॉर्टर होना तो दुर्खायम बोलते हैं कि जो डेवियंस है हमारे जो है सोसाइटी का हिस्सा है जिसको होना ही होना है समाज के अंदर डेवियंस होगा ही होगा इसे की बज़य से चलती है बदलती है मूब करत यहाई होती है बदला वाता है समाझ के अंदर ओके तुम तुह पर जो सकते हैं अंदर बहुत सार यह हुआ है, तो अगर उनको वाली जो रोजगार नहीं मिलेगा, तो वो क्या करेंगे, पैसे अर्म करने के लिए कुछ ने कुछ गलत तरीका बनाएंगे, जिससे समाज के अंदर एक सोशल डिसॉर्डर डवलप होगा, तो वही अनॉमी है, उसको हम बोलते है अनॉमी, जो बेसिस है इस थियोरी का अधिरखान थियोरी अव डविएंज, और री ट्रीटिज्म का मतलब क्या होता है एनीबडी, री ट्रीटिज्म, पता नहीं, देकि इसका मतलब होता है कंड़ो, अपने काम से जो है, बिड्रो कर लेना, जैसे कि माली जीए, सारे एक बार फिर जांठी के एक बार बता देते हैं, और री ट्रीटिज्म का मतलब बताते हैं पहले, कि जैसे माली जीए, घर के अंदर लोग रहते हैं, तो फर एक्जंपल कोई परसन है, वो अपना घर छोड़ दे, क्योंकि वो घर की जो जुम्मेदारी है, उसको पूरा नहीं कर पा रहा है, उसको बोलते हैं, मतलब बोता है, simple, बिड्रो कर लेना अपने आपको, सिसाइटी से, सिसाइटी के रूल्स, रेगॉलेशन से, सिसाइटी के बर्क से, सिसाइटी के जो गूल होते हैं, उसको फिल कि यह बोलते हैं जो है यह जो है इसे ही समाज के अंदर होता है बदला होता है चेंज़ होते हैं यह होना ही होना है और ग्जाम्पल जागे हम देख सकते हैं कि जैसे कि माल लिजिए अभी प्रिजन टाइम इंडिया में जैसे कि जॉब नहीं है कम जॉब है यूथ ज्यादा है तो इस से क्या होगा जोब नहीं होगी तो लोग अर्णिंग कहां से करेंगे लाइब लूट कहां से कमाएगे कुछ गलत काम करेंगे कुछ क्रिम्लिक करेंगे तो समाच के अंदर इसके द्वार बोला गया था बताईए इमानी मिस्रा समझ में आ रहा है न तो यहां पर बोला गया इनके द्वारा कि जो बेसिस है इस थियोरी का डेवियंस का वो है एनोमी होती है इस नुवाज के अंदर सोशाइटी के अंदर किसके द्वार बोला गया था है ओके ठीक है तो यह आपका हो गया रिटेटिज्म और कंफर्मिटी के मतलब वही होता है अनुरूपता कंसिस्टेंस यह की चीज होना कर्मकांट तो हो गए नहीं तो सी आंसर आपका क्रेक्ट हो जाएगा यहां तक क्लियर है किसी को डाउट है 17 में क्वेश्चन नमबर 18 क्वेश्चन नमबर 18 क्वेश्चन दीजिए विच दू फॉल्विंग इस्किल्स अरे सेंसियल इन रिसोर्स मॉब्लाइज़ करने के लिए कौन-कौन सी इस्किल्स होना जरूरी होती है सबसे पहले तो यही कि आपके पढ़ियो गोश्चन पढ़ लीजिए आंसर दीजिए फिर मैं इस्किल्स करता हूं आइधिक पढ़ ली आप लोगों ले देखिए सिंपल है पहली बात तो यह सभी में आप्सन में है तो यह तो पढ़ना नहीं है आपको पढ़ने के जरूरत नहीं है अब देखिए बी और सी ओडी अगर हम डी दिख लेंगे डी क्या लिखा है इसके इन कलेक्टिंग कैस अ है अंदर आते हैं तो होगा नहीं है टो यह जाए आप डर अब देखिए सी दिखले ते में कि सहल जैका है जो भी आप आनको को शैन कोषाबिये की इंपोर्टेंट ब्रसोटे यहांसे आप देख सकते हैं इसके लिन प्रपेरेशन अदर कोई प्रोग्राम चलाना है तो अगर आपको गौवर्मेंट से या फिर एंजियो से पैसे चाहिए या रिसोर्स चाहिए तो आपको एक प्रोपेजल देना पड़ता है कि हमारी रिक्वार्मेंट है यह रिसोर्स को प्रोपोजल बनाने की तो आपका सी आंसर क्रेक्ट हो जाएगा ओके सभी का अंसर क्रेक्ट है इंक क्वेस्चान नमबर नांटिक विच अप देड्यूटीज हाज बीन प्रस्क्राइब वाइड इंडियन कॉंस्टूशन फॉर देडिया भारतिय सम्मदान में नागरिकों लिए कौन-कौन सी ड्यूटी दी गई है इसमें आप नेकलेते हैं इसी प्रकार से बी तू प्रिजर्ब एरे चारटेस्ट तो भी होगा तो मतलब यह आपका इलमेट हो जाएगा ओके सी मिनमाइज इनकम इनक्वाल्टी यह सिडिजन की जुम्मेदारी नहीं यह आपका डीपीसपी के अंदर आता है यह स्टेट की होती है कि जो है कि रिस्पनस्बंसब्ल्टी होती है कि जो है इनकम इनकॉल्टी स्टेट से खार में कहना नहीं होगा तैट मेस यह आपका संगया यह वाला गया और यह की अबर कंट्री, that is also part of the duty of citizen. One second, कोई class जोन करना चाहता है. Question number 20. Functional approach in social case work was developed by किसके दौरा इसको developed किया गया? Please mute. Jesse Tepth and Auto Rank, Radon Hamilton, Talcott, Parson. Question, कौन सा correct होगा? Jesse Tepth, Auto Rank, Functional approach in social case work given by Anybody? और भी answer आने चाहिए, यह दो ही answer आने चाहिए, यह दो ही answer आने है, photo rank के द्वारा दे गई और photo rank के द्वारा, ओके, देखको यहां पर थ्लोला confusion है, इस्ट्रेंट को ना, यह जो theory है, functional approach, in case work, social case work, यह जो develop की गई है, जैसी concept के द्वारा और इनके साथ ही और थे, लेकिन आधारत है, auto rank की theory, auto rank की जो theory थी, bill theory, okay, कि हम जो भी काम करते हैं, उसके जो power होते हैं, power of our mind, कि हमको क्या काम करना है, क्या decide करना है, उसको हम bill बोलते है, strong determination about something, okay, उसको मोलते है, bill, bill theory थी, यह थी आपकी auto rank की, उसी आधारत, यह इनके द्वारा theory दी गई थी, जैसी थे द्वारा functional approach, of social case work, okay, तो exam में अगर आए ना, तो यह आपको जैसी थे आपकी answer करना है, य अगर bill आता है, bill theory, इसके द्वारा दी गई तो आपकी auto rank के द्वारा होगी, सर मुझे conclusion है, इसमें, किसी पैसे ऐसे कोई auto rank है, हाँ, कहीं पर auto rank मैंने देखा है, लेकिन मैंने बाद में उसको पढ़ा, इगनों कि नोट्स में mention किया गया है, फिर उपर तरीके से, यह ना कि जैसी ठाप थी, उनके साथ साथ, एक और thinker का नाम क्या है, कोई Robinson करके है, उनके द्वारा इस theory को double up किया गया था, तो इसको आप याद कर लीजिए, हाँ, Robinson, वह Robinson करके हैं कोई, इन दो लोगों के द्वारा यह theory को बनाया गया था, यह लोग इनी के student थे, auto rank के ही, आपका यह वाला correct हो जाएगा, कहीं-कहीं पर answer bill auto rank दिया गया है, लेकिन वह इतना correct नहीं है, इसको मैंने अच्छे से समझा है, पड़ा है, आपका यह वाला correct होगा, कौन से करना है, यह वाला करना है, Jesse Theft, प्लस Virgin Robinson करके दो नाम है, दोनों के दोनों के द्वारा इस theory को ब पहला answer मार करना है, बर्जिनिया पी रोबिंसन हाँ, बिल्कुल correct है, ओके, question number 21, यहाँ पर doubt तो नहीं किसी को, कोई confusion पोटो रंकी जो theory है, functional approach, जो personality theory है, वो बिल पर आधा रहते हैं, यह थोड़ा different इसको पढ़ लेना, question number 21, observation means to see things, with a basis, with many purpose, without a purpose, for the important discussion, for the understanding of any phenomenon, observation हम क्यों करते हैं, observation का मतलब होता है, किसी चीच को wash करना, किसी चीच को देखना, carefully understand करना, learn करना, देख कर के चीच, उसको हम बोलते हैं, observation, 21 cancer दीजिए, सिंपल है, यहां पर दिया है, without a purpose, अगर हम observation कर रहे होते हैं, यासे research की बात करें, तो research में observation किया जाता है, okay, तो वहां पर कोई न कोई purpose तो होता ही न, observe करने का, बेना किसी चीच को आप observe नहीं करें, किसी चीच को attentively नहीं देखेंगे न, carefully आप किसी चीच को देख रहे हैं, तो there is some purpose behind this, तो यह option तो होगा नहीं, किसी बाला, c option नहीं होगा, मतलब आपके यह एक-दो option element होगा, okay, next यहां पर डी दिया है, for important discussion, for understanding, यह नहीं फिर्मना, e होगा, यह तो होगा ही, होगा e, तो आपका e, aq option यह आपर है, वो आप मार कर सकते हैं, क्लियर है, question number 21, question number 22 कहां से दीजिए, which of the following falls within the scope of welfare services, vocational education, special education, higher education, or technical education, 22 कहां से दीजिए, देखी welfare service का मतलब क्या होता है, यह तो यह government के द्वारा दी जाती है, government के द्वारा sponsor assistance program होता है, वो लोगों तक पहचा जाता है, तो आपका welfare activity में आता है, welfare service में आता है, तो उसमें किसी खास पगार की education हम देते हैं, तो आप त्रोधी जो हमारा जो फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में उसके माध्यम से भी दी जाती है, तो देही देजाए टेकनिकल एजुकेशन की तीनों टर्म जो है, इसके अंदर नहीं आएगी, welfare activity की बात कर रहे हैं तो special education दी जाती है, special assistance दिया जाता है, आपका B हो जाएगा, question number 23, according to Robin's major function of communication in a group, गुरुप के अंदर जो major functions होते हैं, communication के कौन कौन से हैं, 23 का answer दीजिए, group के अंदर एक system बना हुआ है, गुरुप के अंदर लोग है इंट्रक्ट कर रहे हैं यापस में, communication है उनके बीच में, तो क्या-क्या function होगा, control, of course control एक कुछ का part होगा, control emotion, sorry motivation होना चाहिए, communication के लिए बाचीत करने के लिए motivation जरूरी है, emotional expression and information, तो कि अपनी बात रखना, emotional तरीके से किसी रूपने, बात को present करना, express करना, information को share करना, so these are the part of the function, and these are the option, forcing members to keep silent, लोगों को force करना कि वो कुछ ना बोले, silent रहे, या उनके जो cause हैं, जो problem हैं उसके बारे में ना बताएं, ignore करें, ऐसा नहीं हो सकता है, इसका purpose ही होता है ग्रूप बनाने का, कि लोग अपनी जो है, उनकी problem हैं, समस्याएं हैं, आपस में share करें, interact करें, बादचीत करें, तो D तो बैसे भी नहीं होगा, तो आपका अंसर कौन सा हो जाएगा? ABC. Okay, the next question, question number 23. Who granted provision to fenders? बहुत simple question, गलत नहीं होने चाहिए. Police court, prosecution, jail. आप लोग ट्रिटल काउंट कर रहे हैं, कितने आंसर आपके correct होने वाले हैं? Last. Provision का मतलब क्या होता है? कि जब जो person होता है, criminal होता है, वो jail के बाहर रहता है. Will remain out of the jail. Under the supervision, under the official. Okay, कुछ rules regulation होता है, कुछ follow करना होता है. जो की code के द्वारा decide किया जाता है. हाँ. तो B answer इसका correct हो, code के द्वारा दिया जाता है. Is it clear? Question number 25. Means test is done in. Means test कहां किया जाता है? Means test. जाता होता है, क्या होता है को अंसर इसका. आज़ो पेरोल का मतलब क्या होता है, को बदाएगा? आइने बड़ी देखी जो भी गौर्वर्मन्ट की जो इस पर जैसे पर एक्जम्प सर्विसिद दी जाती है इस परिकल्स दी जाती है तो उसको चेकडर जाता है इस टेस्ट क क्या एलजबिल है कि लेने के लिए या वेल Helsinki मसे भी जिंध आड नोट So, that is called as mean test. So, that is done in the availability of social welfare services, availability of services to economically weaker section, EWS, availability of services to the tribal or vulnerable section जो होते हैं, उनको generally consider किया जाता है under this, तो आपके तीन हो correct हो जाएगे, means test है, समझे नहीं, period fix को, okay, mean test का मतलब होता है, यहाँ पर हम determine करते हैं कि कोई individual या family member जो है, family है, वो eligible है कि नहीं है, government assistance के लिए, या government जो welfare activity प्रवाइड की जाती है, support दिया जाता है, उसके लिए, okay, वो चीज को determine करता है means test, जैसे कि जो EWS category है, weaker section, tribal people है, okay, तो उनको support दिया जाता है, उनको assistance दिया जाता है, क्योंकि वो इस category के अंदर आते हैं, okay, उसकों बोलते है means test, determine करने के लिए, simple बोले तो determine करने के लिए कि whether people or family is eligible for government support assistance or not, they are eligible or not, otherwise तो सभी लोग फिर eligible हो जाएगे ना, services लेन के लिए, okay, question number 26, what is the time fix payroll to temporary or permanent release for their healthy behavior, okay, question number 26, एक परूल conditional release होता है, from the picture, condition अप्सर भी होती है, okay, question number 26, is what the time limit fixed in development agenda cited, transforming number world, यह जो है, after the sentence, to for the president, for some years, condition release, it's given, हाँ, बिल्कुर ठीक है, उस समय तक हो रहता है, जेल के अंदर, हैना, उसका भीवार, उसका, right, उसको देख करके फिर बाद में उसको condition release दिया जाता है, So what is the time limit, 2030, 2030 is the right answer, okay, यह आपके 17, जो goal है, 169 target, जिसको adopt किया गया था 25th September 2015 को, okay, even submit में, इसका जो agenda था, कि कैसे poverty को खत्म करना है, dedicate करना है, कैसे SDG goals को achieve करना है by 2030, उसका motivate, okay, So these are the agenda of this, submit 2030 agenda for sustainable development, इसके अंदर आपके 17 sustainable goals हो गया है, 169 targets हो गया है, और 2015 में इसको different country के knowledge को adopt किया गया था, and even submit, transforming the world, our world, will be corrected, यह answer correct, question number 27, which of the following community approach was not given by the M.G.Ross, पता यह कौन सा correct होगा, बहुत simple question है, यह answer गलत नहीं है, यह किसी गलावी, अब्रोच, इस परेंद आप्रोच, जनरल कॉन्टेंट अब्रोच और प्रोसेस अब्रोच, content का मतलब यहाँ पर है, facility देना, service देना, simple, तो specific content approach में क्या होता है कि कोई particular program या किसी problem को solve करने के लिए चला जाता है, launch किया जाता है, होगे कोई समस्या को identify करना, उसके regarding plan त्यार करना, वो specific content होता है, मतलब इस प्रोसेस अप्रोच में हम content में focus नहीं करते हैं, यहाँ पर हम focus करते हैं कि लोग का participation हो, लोग अपनी समस्याओं को समझें, उनकी क्या needs है, क्या problem है, उसके regarding resources को identify करें और समस्या को solve करें, जैसे माली जी किसी community के अंदर बहुत ज्यादा लोग drug लेते हैं, तो नसा मुक्ति initiative के start करना, या इस पकार की कोई भी initiative लेना, वो लोग का initiative होता है, उसको बोलते है process approach, तो आपका D answer correct हो जाएगा, यह तीनों इसका हिस्सा है, content का simple मतलब होता है service या कोई facility प्रोवाइड क बताइए. और साथ में year भी लिखना है, तो पहला बताइए plantation of labor act कवाया, 1951 में, उसके बाद फिल, minus act 1952 में, और payment of bonus act 1965, और payment of gratitude act 1972 में, तो यह सही करम में लगे हुए है, ABCD हो जाएगा, ओके, B answer correct होगा, किसी को doubt? सारा रॉंग हो गया, रॉंग हो गया का सही तो है, आइधिंक, अच्छा आपका रॉंग हो गया, कोई बात नहीं याद कर ले न, अच्छा अच्छा, अच्छा, याद नहीं होते है, याद तो करना होगा, इनको आप ऐसे कुछ निवर्क्स बनाईए न, यासे plantation है, ओके, यापर P है, तो P में ऐसे कुछ 9 होता है, इस पगार रखके याद कर सकते है, P होता है, 9 ऐसा होता है, कुछ नो कुछ तो ट्रिक बना कर गयात करना होगा, ऐसे L है है, तो यह बन की तरह होता है, ओके, ऐसे कुछ बना लीजिए, बन जाता है, बहुत सारा, ओके, मैंने ऐसे बना करके याद गिया था, एक्जाम के टाइम पर, यह भी अच्छा है, डेली रटी है, ओके, और कुछ नो कुछ ऐसा, मितलब यह सा नहीं है, आप सब कुछ रट कुछ नो को निमंट्स मनाईए, उसको याद करने का तरीका होता है, या कोई अपने आपके दोस्त का नाम होगा, कुछ, जी से या बी से, एम से, उसको यह से करके याद कर लीजी, यह नमबर होते है ना, नमबर जैसे वन टू थी फॉर फाइव सिक्स, यह आपका यह से य में नहीं आगा, क्योंकि मैंने वह अपनी लाइफ को ले करके बनाय हुआ है, क्योंकि दोस्तों के नाम यह से कुछ करके, यह से याद किया था मैंने, जैसे आप लोग कुछ कर सकते हैं। तो कईने के हमको एक लीगल कानुनी सजा भुगदनी पड़ सकती है। और नर्म्स ने लिजन दिया है कि नर्म्स एक्ट अज एक कंट्रोल मेकनिजम, बिल्कुल सही लिखा है कि जो नर्म्स होते हैं, माबदन जो होते हैं, किसी ब्यक्ति की बिवार को जो है, रेगुलेट लोग बोलते हैं कि आप सही से ब्यक्ति करते हैं, सही से आपका जो तरीका गलत है, आपका जो कंट्ट है अच्छा नहीं है क्योंकि हम सुसाइटी के नर्म्स के अकॉर्डिंग नहीं चल्ड़ होते हैं, तो कौन सांसर क्रेक्ट हो जाएगा? पहला लिखा है कि ब्रेकिंग और नॉम्स में भी इन्वाइट लीगल प्रिंस्पेंट देखिए हो सकता है, क्लास अभी अंड हो जाए, दुबारा से जिंक भजाएगे हम, तो पहला गलत है, क्योंकि ऐसा नहीं कि अगर आम नॉम्स को ब्रेक करेंगे तो आपको कोई जो हमारे समाज की रुव्स होते हैं, उस से कोई लीगल परन्समेंट नहीं मिलता है, लीगल अगर आपने जो रूल हैं अपने हुए गवर्मेंट के उनको तोड दिया, तो आपको ले ज़िए उसका पनिस्मेंट मिल सकता है कि सोसल नॉम्स को तोड़ने पर कोई पनिस्मे